नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। जो भी साथी रेलवे एनटीपीसी या फिर रेलवे संबंधित किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि साथ ही इस वीडियो में हम लोग रेलवे संबंधित सामान्य ज्ञान की चर्चा करते हैं, जो इसका पार्ट नंबर दो है। कुल मिलाकर साथ ही हम लोग पचास पार्ट डिस्कस करेंगे, जिसमें साथ ही हम लोग सामान्य ज्ञान को कवर करेंगे। तो इसका साथ ही ये पार्ट नंबर दो है। तो आते हैं बिना आपके समय को वेस्ट करते हुए डायरेक्टली प्रश्नों को देखते हैं। जो सबसे पहला प्रश्न है साथी, वो आप सभी से पूछ रखा है, दिल्ली मेट्रो के पहले कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया था? जो साथी दिल्ली मेट्रो है उसके पहले कॉरिडोर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो अटल बिहारी वाजपेयी सर होगा, क्योंकि दिल्ली मेट्रो के पहले कॉरिडोर का उद्घाटन अटल बिहारी वाजपेयी सर ने किया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, यानी प्रश्न नंबर दो, ये आप सभी से पूछ रखा है साथी, भारत में पहला रेडियो कार्यक्रम किस वर्ष प्रसारित किया गया था? ये प्रश्न साथी एज it is जैसे पूछा गया इसमें ऐसे ही आपकी 2021 की एनटीपीसी की परीक्षा में पूछा गया था। तो आप सब जरूर बताएं इसका आंसर साथी, जो भारत में पहला रेडियो कार्यक्रम था वो किस वर्ष प्रसारित किया गया था? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो 1923 होगा, क्योंकि भारत का पहला रेडियो कार्यक्रम जो है वो 1923 में प्रसारित किया था। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथी, भारत में पहली मेट्रो ट्रेन कब और कहां से शुरू की गई? जो भारत की पहली मेट्रो ट्रेन है साथी, सबसे पहले कहां से और कब शुरू की गई थी? आपको डेट भी बतानी है, क्योंकि डेट भी दिया है, जनरली आपको ईयर ही पूछता है। तो साथी जो भारत की पहली मेट्रो थी वो तो कोलकाता से शुरू की गई थी। कहाँ से साथी? कोलकाता में पहली बार शुरू की गई थी और डेट थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी। तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, तो option number C correct answer भी इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न साथी, जो प्रश्न आए हैं आप सभी के प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, तो आप इसको आखिरी तक जरूर देखना। ये पूछ रखा है साथी आपसे, भारत के पहले रेलवे विश्वविद्यालय का क्या नाम है? जो साथी भारत का पहले पहला रेलवे विश्वविद्यालय है उसका क्या नाम है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान। तो ऑप्शन नंबर ए में ऐसा दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए साथ ही इसका करेक्ट उत्तर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न यानी प्रश्न नंबर साथी आपका पाँच, ये आप सभी से पूछ रखा है, स्वतंत्र भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? आप सभी को पता होना चाहिए साथी, जो स्वतंत्र भारत के पहले विदेश मंत्री और प्रधानमंत्री थे वो आपके जवाहरलाल नेहरू सर थे। तो ऑप्शन नंबर बी में इनका नाम दे रखा है, तो option number B correct answer इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गीता गोविंद किसने लिखी है? जो साथी गीता गोविंद है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो जयदेव होगा, क्योंकि गीता गोविंद जयदेव द्वारा लिखित है। तो ऑप्शन नंबर बी साथ ही इसका करेक्ट उत्तर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न यानी प्रश्न नंबर आठ, ये आप सभी से पूछ रखा है साथी, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? जो साथी इंडिया डिवाइडेड पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होगा, क्योंकि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक इनके द्वारा लिखित है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न साथी आपसे पूछ रखा है, भारत का दूधवाला किसे कहा जाता है? ये प्रश्न साथी आपकी एनटीपीसी 2022 की परीक्षा में पूछा गया था। अगर बात करें भारत का दूधवाला साथी किसे कहा जाता है तो वर्गीस कुरियन को। किसको साथी? वर्गीस कुरियन को। तो ऑप्शन नंबर बी में इनका नाम दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर बी साथी करेक्ट आंसर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न यानी प्रश्न नंबर 10, ये आप सभी से पूछ रखा है, संयुक्त राष्ट्र दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर बात करें संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, तो ये साथ ही आप सभी का 24 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष सेलिब्रेट किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर भी इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ये प्रश्न साथी आप सभी के बहुत उपयोगी हैं, तो आप इसको आखिरी तक जरूर देखना। अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की, तो ये साथी प्रत्येक वर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है। ऐसा आपका ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न साथी यानी प्रश्न नंबर आपका 12, ये आप सभी से पूछ रखा है, पोंगल बर्ड काउंट। क्या साथी? पोंगल बर्ड काउंट निम्नलिखित राज्यों में से किसकी एक पहल है? जो पोंगल बर्ड काउंट है साथी, दिए गए राज्यों में से किसकी पहल है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तमिलनाडु होगा, क्योंकि पोंगल बर्ड काउंट तमिलनाडु की एक पहल है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? जो साथ ही अजंता की गुफाएं हैं ये किस जगह पर स्थित हैं? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही, तो ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है महाराष्ट्र, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान राज्य में स्थित है। जो साथ ही नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान है वो किस राज्य में स्थित है? तो साथ ही ये कर्नाटक में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी में कर्नाटक दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी साथ ही करेक्ट आंसर भी इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथ ही, सांची स्तूप किस शहर के पास स्थित है? जो साथ ही सांची स्तूप है वो दिए गए ऑप्शंस में से किस शहर के निकट स्थित है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही, तो भोपाल होगा, क्योंकि सांची स्तूप भोपाल शहर के पास स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी में भोपाल दे रखा है, तो option number B correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न साथी ये आप से पूछ रखा है, सीमा सड़क संगठन किसके अधीन आता है? जो साथी सीमा सड़क संगठन होता है वो किसके अंतर्गत आता है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही, तो रक्षा मंत्रालय होगा। तो ऑप्शन नंबर ए में रक्षा मंत्रालय दे रखा है, तो option number A correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न बेहद इंपॉर्टेंट है, ये आप सभी से पूछ रखा है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? जो साथी यूनेस्को है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही पेरिस होगा, क्योंकि यूनेस्को का मुख्यालय आपका पेरिस में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? बात करें साथ ही इसका करेक्ट आंसर की, तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी में मुंबई दिया गया है, तो option number B correct answer हो जाएगा।
अगले प्रश्न में आप सभी से पूछ रखा है, किस संगठन को युद्ध का बच्चा कहा जाता है? दिए गए ऑप्शन में से ऐसा कौन सा संगठन है साथी जिसको युद्ध का बच्चा से संबोधित किया जाता है? तो बात करें साथी इसके करेक्ट आंसर की, तो यूनिसेफ होगा, क्योंकि यूनिसेफ को साथ ही युद्ध का बच्चा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, तो option number C correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथी, विश्व के किस देश में प्राकृतिक गैस का सर्वाधिक भंडार है? दिए गए ऑप्शन में से साथ ही विश्व का कौन सा ऐसा देश है जिसमें सबसे ज़्यादा प्राकृतिक गैस का सबसे ज़्यादा भंडार है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्योंकि रूस के पास साथ ही प्राकृतिक गैस का सबसे ज़्यादा भंडार मौजूद है। तो option number B correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, डेनमार्क की संसद का क्या नाम है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथी, दो तीन बार इसको जो है रेलवे पूछ चुका है, करीब करीब साथी जहाँ तक आशा है एसएससी भी साथी इसको दो बार पूछ चुकी है। तो आप सभी बताएं इसका आंसर क्या होगा, जो डेनमार्क की संसद है साथी उसका क्या नाम है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर की साथी, तो जो डेनमार्क की संसद है उसको हम लोग फोकेटिंग के नाम से जानते हैं। फोकेटिंग आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी साथ ही करेक्ट आंसर भी इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? जो साथी विश्व की सबसे गहरी झील है वो कौन सी है? तो आप सभी को पता होना चाहिए साथी, बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, बांग्लादेश अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। जो साथी बांग्लादेश सॉरी बांग्लादेश है साथी, वो अपना स्वतंत्रता दिवस किस डेट को मनाता है, कब मनाता है साथी? ये प्रत्येक वर्ष साथी 26 मार्च को अपना स्वतंत्रता दिवस के रूप में सेलिब्रेट करता है। तो साथी आपका 26 मार्च आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर भी हो जाएगा। अगला प्रश्न साथी यानी प्रश्न नंबर आपका 24, ये आप सभी से पूछ रखा है नासा का पूर्ण रूप क्या है? जो साथी नासा है उसका पूर्ण रूप क्या है? तो बात करें नासा के पूर्ण रूप की, तो आप सभी जानते होंगे National Aeronautics and Space Administration होता है नासा का फुल फॉर्म। लेकिन इसका जो हिंदी अनुवाद होता है साथी वो राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रशासन होता है। तो ऑप्शन नंबर सी में ऐसा दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी साथी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथी, कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? साथ ही नासा से रिलेटेड एक प्रश्न और बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि इसकी शुरुआत कब हुई थी। तो आप ध्यान रखेंगे नासा की जो शुरुआत है एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन से हुई थी, तो आप ध्यान रखेंगे। ये जो प्रश्न है साथी अगला यानी कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है, तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही जो कामाख्या मंदिर है ये असम में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता कौन है? जो साथी ज्ञानपीठ पुरस्कार है उसके प्रथम विजेता कौन है? तो बात करें इसके करेक्ट आंसर के साथ ही तो उमाशंकर जोशी होगा, क्योंकि ज्ञानपीठ पुरस्कार अर्जित करने वाले उमाशंकर जोशी हैं, तो ऑप्शन नंबर डी साथ ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, सोल ऑफ न्यू मशीन, क्या सोल ऑफ न्यू मशीन नामक पुस्तक से सम्मानित किया गया? दिए गए ऑप्शन में से सोल ऑफ न्यू मशीन नामक पुस्तक से किसे सम्मानित, मतलब इसको साथ ही किससे सम्मानित किया गया? तो किससे किया गया था साथ ही पुलित्जर से, तो ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक प्रकार का पुरस्कार है साथ ही पुलित्जर।
अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, वारली लोक चित्रकला किस राज्य की कला है? जो साथी वारली लोक चित्रकला है वो दिए गए ऑप्शंस में से किस राज्य की एक चित्रकला है? तो ये महाराष्ट्र की है साथी, तो ऑप्शन नंबर बी में महाराष्ट्र दिया गया है, तो option number B correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है, मधुबनी कला किस भारतीय राज्य से संबंधित है? जो साथी मधुबनी कला है ये दिए गए ऑप्शंस में से किस भारतीय राज्य से संबंधित है? ये साथी बिहार से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर डी में बिहार दिया गया है, तो option number D correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी से पूछ रखा है साथ ही सात ई परियोजना निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? जो साथ ही सात ई परियोजना है दिए गए ऑप्शन में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो साथ ही ये शिक्षा से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर बी में शिक्षा दिया गया है, तो option number B correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा है, भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? जो साथ ही भारतमाला परियोजना है ये राजमार्गों से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर डी में ऐसा दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी के लिए साथ ही इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।